आज की रेसिपी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में नोनिया की भाजी। ये देखिए इस तरीके से होती हो, काफ़ी हेल्थी होती है खाने में, बहुत अच्छी लगती है, खट्टी खट्टी लगती खाने में तो बहुत बढ़िया लगती है, थोड़ा हल्का सा खट्टापन आता है लेकिन खाने में बहुत अच्छी लगती है और बहुत फ़ायदा करती है और काफ़ी बीमारियों के ऊपर इसका आ, वो होता है, लेकिन खाने में बहुत प्यारी लगती है। ये है नोनिया की भाजी, ये आसानी से मिल जाती है और इसको हमने काट लिया है। प्याज है, टमाटर है और चलिए हम बनाने स्टार्ट करते हैं। हमने ऑयल लिया है, ऑयल लिया है इसमें करीब करीब 40 ग्राम। ये खाने में बहुत अच्छी लगती है और बनाना भी बहुत आसान है और ये मिल जाती बड़े आसानी से। और ये देखिए, तो ऑयल लिया इसमें हमने करीब करीब 40 ग्राम। जीरा लिया है एक टीस्पून, हल्का सा जीरा जैसे सिकेगा। प्याज डालेंगे, प्याज डाला, प्याज डाला करीब करीब हमने पचास से साठ ग्राम प्याज डाला है, पचास से साठ ग्राम प्याज। ये देखिए ग्रीन चिल्ली डाली, ग्रीन चिल्ली ली हमने चार पांच कटी हुई, जैसे हल्का सा प्याज हमारा ब्राउन हुआ सिका है तो हमने ग्रीन चिल्ली डाल दी। हमने ग्रीन चिल्ली डाली करीब करीब, हल्का चटपटा अच्छा लगता है साग जो भी है, भाजी साग जो भी है, थोड़ा चटपटा अच्छा लगता है। तो इसमें हमने जो ये देखिए अब हम प्याज हमारी सिक चुकी है तो हमने ये जो भाजी डाल दी। भाजी हमने ली थी एक किलो, लेकिन साफ़ करने के बाद में करीब बची है पाँच सौ से छः सौ ग्राम। इसको बस थोड़ी देर पकाएंगे, जल्दी पक जाती है और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, पानी ऑटोमेटिक छोड़ती है ये और गर्मियों के लिए बहुत अच्छी होती है ये। ऐसे ही खा सकते हैं इसको, जैसे भिंडी खा लेते हैं या फूल गोभी खा लेते हैं, इसको भी ऐसे ही खाते हैं तो खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। कच्ची खाने में भी अच्छी लगती है पत्ते इसके। और ये देखिए, और इसकी सलाद भी बहुत अच्छी बनती है। हल्दी डाली हमने one four teaspoon, one four teaspoon red chilli powder, one four teaspoon इसमें हमने धनिया पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। चाहो तो हल्का सा किचन किंग मसाला भी डाल सकते हो, है तो, नहीं है तो कोई बात नहीं। ये देखिए, और ये हमारी भाजी लगभग पक चुकी है, बस इसमें तो अभी हम टमाटर डालेंगे। और ये देखिए, और इसमें हम टमाटर डाल देते हैं। ये देखिए भाजी पक गई, बस टमाटर थोड़ी देर पकाएँगे, उसके बाद रेडी। हमने दो टमाटर लिए थे, बड़े बड़े काटे थे क्यूब में, तो दो टमाटर डाल दिए। आप चाहो तो टमाटर की क्वांटिटी कम कर सकते हो। ये देखिए बस ये लगभग हमारी पक गई है और इसको थोड़ी सी और एक मिनट के पकाऊंगा, उसके बाद बंद कर दूंगा। ये भाजी हमारी रेडी हो गई है। हल ये टमाटर भी हमारे पक चुके हैं। ये देखिए ये ऑटोमेटिक पानी छोड़ती है, ये देखिए मैंने बोला था। और ये हमारी भाजी कंप्लीट हो गई है। तो चलिए हम सर्व करते हैं। तो इस तरीके से आप लोग नोनिया की भाजी बना सकते हैं। और देखिए धनिया डाला थोड़ा सा, धनिया का टेस्ट आता है, कलर तो नहीं आएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो हमने धनिया डाली। इस तरीके से आप लोग बड़े आसानी से नोनिया की भाजी बना सकते हैं और हम, हम सर्व करेंगे। तो चलिए हमारी नोनिया की भाजी रेडी। इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। तो हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। और आप लोगों ने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आप लोग अपडेट मिल जाएगा। आप लोग लिंक दे दूंगा सेव भाजी की पांच प्रकार की gravy, yellow gravy, chop masala, Punjabi gravy, Punjabi makhani gravy, जाके चेक कर लेना, बहुत ही गजब की है। और आप सेव भाजी ज़रूर देख लेना, बड़ी आसान है बनाना। तो आप लोग सेव भाजी आसानी से बना सकते हैं। तो हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलना और चीकू का वीडियो ज़रूर देख लेना, लिंक मिल जाएगी। Thank you, धन्यवाद।